Step 1. Sketch सबसे पहले जो भी आपका सब्जेक्ट है उसका sketch आप ready कर लिजी canvas पर और sketch बनाते हुए आपको दो बातों का ध्यान रखना है Number 1. Light pencil के साथ sketch बनाएं मैं आपको 6H की pencil यूज़ कर रहा हूँ कोई जादा greasy pencil यूज़ ना करें और Number 2. पूरी planning के साथ अपना sketch बनाएं उसके बाद हम लोग move on करते है Step Number 2. Color mixing और Color mixing के लिए मैं आपको easy करने के लिए एक चीज़ बताता हूँ सबसे पहले अपनी image को pixel art में import कर लीजे और उसके बाद आप वहाँ पर effects में जाएं और effects में जाने के बाद आप image को pixelize कर दीजे Pixelize करने के बाद जो pixels की density है उसको कम कर दीजे और 20 तक लेआई अब आपको यहाँ पर एक color chart बन जाता है आपके लिए जो कि आपको color mixing में काफी help करेगा क्योंकि आपको मोटा मोटा पता चल जाता है कि यहाँ पर कौन-कौन सी colors आपको use करने है और यह आपको color mixing में काफी helpful रहता है अब यहाँ पर जो colors में use कर रहा हूँ मैं बिल्कुल limited palette use कर रहा हूँ titanium white, cadmium yellow hue, yellow ochre, cadmium red hue और ivory black और इनी colors को use करके हम लोग पूरी painting बनाने वाले है अब आते हैं color mixing पर सबसे पहले आप white color जो है वो थोड़ा-थोड़ा सभी colors के साथ mix कर दीजे क्योंकि वहाँ पर आपको उस color का एक tint मिल जाता है जो भी color हमारे पास है तो हमारे पास colors की range भी बढ़ जाती है प्लस आपके पास light substitute रहता है उस color का उस time पर available जब आप skin tones या or light colors mix कर रहे हो अब हम लोग color mixing start करते हैं painting के according और जो हमने pixart में chart बनाया था उसको with reference रखके हम लोग color mixing करेंगे उसका फाइदा यह है कि उसमें से सिरफ आपको मोटे-मोटे 5 color mix करके बनाने है और उनी से आपके painting बन जाएगे क्योंकि बाद में जो colors हैं वो आप उनको mix करके बना सकते हैं जैसे यहाँ पर मैंने यह color बना यह 4 color सिरफ इस color को ही represent करते हैं इसी तरीके से आप identify कर लिजे कि कौन-कौन से color same है और उसी तरीके से आप 5-6 color मोटे-मोटे जो colors आपको नजर आते हैं कि यह color इसमें use हो रहा है जादा वो आप mix करके रख लीजे और एक चीज़ दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि सिरफ skin tone पर एक video बनाओ तो आप मुझे comment में ज़रूर बताए और जो colors के arrangement है उसको आपको dark to light रखना इससे हमें painting करते time colors को pick करने में काफी आसानी रहेगी उसके बाद जो हमने sketch बनाया है उस पर आपको directly painting start नहीं करनी है अगर आप ऐसा करते हो तो हो सकता है जो pencil है वो paint में mix हो जाए या तो आप sketch को fix कर दीजे fixative के साथ या फिर आप उस पर एक thin coat किसी भी acrylic color का लगा दीजे जैसे मैं यहाँ पर apply कर रहा हूं एक foam के साथ sponge मैं use कर रहा हूं यहाँ पर उसके साथ हम लोग बढ़ते है next step step number three start with dark areas जब भी आप painting बना रहे हो तो उसमें सबसे पहले dark areas identify कर लीजे जो shadow areas है painting के उनके अंदर आपको dark color सिर्फ apply करना है और ऐसा करने के दो-तिन reason है कि हम लोग पहले dark क्यों start करते हैं सबसे पहली चीज़ अगर आप पहले dark color establish कर देते हो तो वो जो dark है वो fresh रहता है आपका जो dark color है otherwise अगर हम लोग बाद में करते हैं इसको apply तो dark color कहीं-कहीं mix हो जाता है दूसरे paint में और उसको tackle करना थोड़ा difficult होता है और दूसरी चीज़ यह है कि जब आप dark areas पहले fill up कर देते हो तो आपके पास जो picture है पूरी वो दिखने लगते है आपको और आपको color judging में भी काफी असानी रहती है और उसके साथ एक चीज़ का और आपको ध्यान रखना है कि flat black प्योर black color आपको use नहीं करना है dark areas में आप थोड़े एक area में use कर सकते हैं यानि कि छोटी कहीं पर जैसे आख में थोड़ा सा use करना है वो आप use कर सकते हैं लेकिन पूरा जैसे यहाँ पर मैं पूरी broad patches में काम कर रहा हूं तो उसके लिए आपको black color use नहीं करना है क्योंकि अगर आप ऐसा करते हो तो वो flat surface लगेगा वो shadow area नहीं लगेगा वो सिर्फ ऐसा लगेगा कि flat surface है वहाँ पर depth उसके अंदर नहीं आ पाएगी क्योंकि solid black color depth नहीं देगा आपको आप black color अगर use कर रहे हैं तो उसको किसी color के साथ mix करके use कीजे उसके साथ हम लोग बढ़ते है step number 4 पर जो कि work on mid tone areas इसके बाद आपको side by side mid tone colors को सिर्फ लगाते जाना है देरे देरे और आप यहाँ पर देख सकते हैं delicately सिर्फ उन्हें रख दीजिए और color को blend मत किजिए क्योंकि जब आप blending करते जाते हैं तो वहाँ पर colors muddy हो जाते हैं आनि कि freshness नहीं रहती है colors के अंदर एक चीज़ आप note करिए है जितनी बार आप colors को mix करते चले जाएंगे वो उतने जाधा dull होते चले जाएंगे तो आप painting में जाधा blending ना करें कोशिश करें कि side by side up strokes रखें उसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं carefully सिरफ side by side में strokes रख रहा हूं और उसी के साथ आप देख पाएंगे कि उसके अंदर थोड़ी richness रहती है painting में उसके साथ जब आप colors को side by side रखते हैं अगर आप बिल्कूल उ दो तीन चीज़े होती हैं वह हम लोग next step में discuss करेंगे अब आप यहाँ पर देख सकते हैं mid tone area हमने पूरा ही लगबख face cover कर दिया क्योंकि इसके बाद हम लोग करने वाले highlights और जब हम लोग hair जैसे हम मैं बना रहा हूं यहाँ पर तो इसके लिए आप broad patches यूजे बदला लगाने हैं delicately बतलब कि आपको जो नीचे color है उसको disturb किये विना आपको सिर्फ जाधा pressure नहीं देना है brush के उपर और जो हमने पहले से color mix किये हुए है वही आप यूजे कर सकते हैं और जाधा pressure ना देते हुए आपको brush को सिर्फ रखके हलका सा push करना है आप यहाँ पर देख सकते हैं अगर आपने जाधा hardly उसको push किया तो जो नीचे वाला color वो disturb हो जाएगा और जो light color हमने उपर लगाया वो दोनों mix up हो जाएगे और हमें जो effect चाहिए वो नहीं मिल पाएगा और जो मैं आपको बोल रहा था कि आपको blending नहीं करनी है अब यहाँ पर आप देख सकते मैं blending नहीं कर रहा हूँ मैं सिरफ colors को वहाँ पर रख रहा हूँ थोड़ा सा रख के सिरफ उसका हलका सा edge उसके अंदर blend कर रहा हूँ उससे होता यह है अगर आपने पूरी color पूरा ही blending कर दिया तो वहाँ पर वो plastic जैसा लगने लगेगा अगर मैं पूरी nose पर बिल्कुल you know blending कर देता हूँ तो वो फिर natural नहीं लगता है वो plastic जैसा लगने लगता है फिर तो वो natural effect आप रखने के लिए over blending ना करें मैं यहाँ पर बिल्कुल blending नहीं करने को कह रहा हूँ blending आप कर सकते हैं लेकिन over blending ना करें अगर आपने सभी चीज़े smooth कर दी तो फिर वो एक variety खतम हो जाती है और हमें life में variety तो चाहिए ही और इसके साथ आपको एक चीज जो सबसे जादा करनी है वो है enjoy enjoy the process अगर आप process को enjoy नहीं कर रहे हो तो outcome उसका इतना अच्छा हो सकता है ना आये क्योंकि जब हम लोग process को enjoy करते हैं तो वहाँ पर you know it's like playing कि जब आप खेल रहे तो आपको खेल का मज़ा लेना है सिरुफ तो ही आपको उसका benefit मिल पाएगा otherwise तो आप सिरुफ वहाँ पर time waste करके आ जाओए तो यह सब चीजों का आपको ध्यान रखना है so अब यहां से हम लोग बढ़ते हैं painting को refine करने के तरफ अब हमारा जो main focus था वो portrait पर था अब हम लोग side की dress और जो भी areas रहे गए हैं उन पर हम लोग काम करते हैं अब जो इसकी dress है वो orange color के हमें बनानी थी लेकिन मुझे वो orange अचा नहीं तो फिर उसको मैं change कर रहा हूँ अब यहां पर trial and error काफी सारे होते रहते हैं तो उससे आप ना डरें एक दो painting खराब हों कोई बात नहीं दुबार ट्राइग गीजे लेकिन एक चीज है कि आपको experiment जरू करना है अगर आप experiment नहीं करोगे तो फिर वो सीखने में growth जो है वो काफी slow हो जाती है और एक चीज़ अगर आपने अभी तक subscribe नहीं किया है क्योंकि बहुत सारे लोग जो वीडियोस देख रहे हैं वो subscribe नहीं किये हैं almost 80% जो लोग है वो subscribe नहीं किये है तो आप subscribe कर ल वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like जरूर कीजिएगा तो काफी clean edges निकल के आ रहे हैं और इसे के साथ दोस्तों painting हमारी ready है मिलते हैं आप से गिली वीडियो में तब तक के लिए happy painting आपने मुझेता समय दें उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया